वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको दोस्तों हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही साथियों, वो कतारा कतारा से दोस्तों एक सर्व, सर्विस को वहां पे लॉन्च किया गया। समर वेकेशन जो आने वाला है बच्चों के लिए दोस्तों, समर वेकेशन जो चल भी रहा है तो उसको लेकर दोस्तों एक चीज को वहां सर्विस को लॉन्च किया गया है, अगले हफ्ते से लॉन्च किया जाएगा। तो कतारा की तरफ से दोस्तों विल्चरल कल्चरल विलेज फाउंडेशन की तरफ से एक वहां पे 20 जून से लेकर 29 जून तक साथियों 8 से लेकर 13 साल के बच्चों के लिए वर्कशॉप का मल्टीपल आर्टिस्ट फील्ड के लिए दोस्तों एक वहां पे प्रोग्राम रखा गया है। तो जो लोग भी इसे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं जाके रजिस्ट्रेशन जाके करवा सकते हैं, अपने बच्चों को इसमें पार्टिसिपेट करवा सकते हैं। अगली खबर की ओर साथियों चलते जो कि हमद मेडिकल कॉर्पोरेशन के आ रही। तो हमद मेडिकल कॉर्पोरेशन के तरफ से अभी मैं आपको बता दूं साथियों, हमद मेडिकल कॉर्पोरेशन की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया कि अभी कुछ दिनों के अंदर ही एक सौ नवासी नया ग्रेजुएटेड मेडिकल जो डॉक्टर है उन्होंने वो ग्रेजुएशन को अपना कंप्लीट किया है, जिसको लेकर दोस्तों सभी को वहां पे मेडिकल डिपार्टमेंट में सभी को वहां पे नौकरियां वगैरह वो दी जा रही है। बताया गया है एक सौ नवासी न्यू ग्रेजुएट है, जिसमें से अंठावन of the college of medicine of Qatar university से पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो ये सभी लोग इसी साल कंप्लीट किए अपना ग्रेजुएशन और सभी को वहां पे दोस्तों ट्रेनिंग के लिए भेजा गया है। अगली खबर की साथ ही चलते जो कि पाकिस्तानी वर्कर यदि आप काम करते हैं कतर में, तो मैं आपको बता दूं आपसे पाकिस्तान से कोई बड़ी खबर आ रही है। तो बता दूं साथियों कि सिंध ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट जो है, आप लोग बखूबी से जानते होंगे, सिंध ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, उनके तरफ से आज के दिन ही अनाउंसमेंट किया गया है कि गवर्नमेंट के तरफ से और उनके तरफ से कराची में जितनी भी पुराने बसेस हैं जो वीडियो के स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा है, इससे वहां पे पूरी तरह से मुकम्मल बैन कर दिया गया है। यानी कराची में दोस्तों पुरानी बसें वो बिल्कुल तरीके से अब नहीं चलाई जाएंगी, उसे मुकम्मल तरीके से बंद करने का अनाउंसमेंट गवर्नमेंट की तरफ से किया गया है। अगली खबर के साथियों चलते वीडियो के स्क्रीन में दोस्तों इनकी फोटो आप देख सकते हैं। ये इंडियन क्रिकेट इंडियन क्रिकेट के तेज बॉलर मोहम्मद शमी है। तो साथियों ये और उनकी जो जो उनकी माँ है वालदेन, वो आज हज पे निकल गए हैं, उनके लिए रवाना हो चुके हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप पढ़ सकते हैं, इंडियन क्रिकेट टीम के स्पीड सतर मोहम्मद शमी वालिदा हज के लिए रवाना हो चुके हैं। आपको पता है दोस्तों कि अभी हज का वक्त चल रहा है, जिसको लेकर हज करने के लिए गए हैं। अगली खबर दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बड़ी खबर है। तो साथियों आपको पता होगा कि फीफा वर्ल्ड कप स्टार्ट होने वाला है। तो फीफा वर्ल्ड कप को दोस्तों जो पोस्टर होता है ऑफिशियली उसे आज लॉन्च किया गया। तो वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों जो फोटो आपको देखने को मिल रहा है, ये ऑफिशियली दोस्तों ये पोस्टर को लॉन्च किया गया कतर में। आपको बहुत सारे जगहों पे ये पोस्टर अभी देखने को मिल जाएगा। ये कतर की बहुत ही बड़ी आर्टिस्ट है, उनके द्वारा ये पोस्टर को पेंट किया गया, बनाया गया।
अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो कतर के वर्करों को लेकर है। Qatar limits maximum working hour for domestic worker, यानी कतर में अब जितनी भी डोमेस्टिक वर्कर है उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया खबर है। तो डोमेस्टिक वर्कर जो भी है उनके लिए एक नया नियम वहां पे जारी किया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग 8 घंटा काम करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों से 2 घंटा ओवर टाइम आप करवा सकते हैं, उसके लिए आपको अलग से पैसे देने पड़ेंगे। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया। तो जितने भी वहाँ पे डोमेस्टिक वर्कर यदि आप लोग वहाँ पे भाई काम करते हैं तो आपको सिर्फ वहाँ पे अब पंद्रह सॉरी दस घंटे ही काम करना है, वो भी 2 घंटा ओवर टाइम लेके। यदि उससे ज़्यादा आपको करवाता है तो आप वहाँ पे कंप्लेन जाकर कर सकते हैं। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं जो कि मेट्रो एक्सप्रेस से आ रही है। तो इंपॉर्टेंट अपडेट दिया गया दोस्तों कि 24 जून 2022 से मेट्रो सर्विस जो है वो अवेलेबल होगा कारवा टैक्सी ऐप से। तो ये एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, कारवा टैक्सी ऐप, फिर आपको मेट्रो एक्सप्रेस टैब में जाना पड़ेगा और जो भी उसमें प्रोसेस होगा वो प्रोसेस को आपको पूरा करके ही आपको करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी। यदि कोई भी मन में आपके सवाल हो, कोई जानकारी चाहते हो फ्लाइट वीजा टिकट के क्वारंटीन के बारे में, तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके पूछ सकते हो। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें दोस्तों, साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।